Hello childrens, welcome to your favorite channel Study with Jenny. Today read this chapter 7th class geography chapter 6 natural vegetation and wildlife. इस चैप्टर में बच्चों हम नेचुरल वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ के बारे में जानेंगे। Let's start chapter. Salima was excited about the summer camp she was attending. She had gone to visit Manali in Himachal Pradesh along with her classmates. जब बच्चों आप अपने समर कैंप के लिए जाते हो तो वेरी एक्साइटेड होते हो, उसी प्रकार सलीमा भी अपने क्लासमेट्स के साथ हिमाचल प्रदेश में मनाली देखने गई थी, इस कारण वो वेरी एक्साइटेड थी। She recalled how surprised she was to see the change in the landforms and natural vegetation as the bus climbed higher and higher. और उसको रिकॉल था जैसे जैसे उसकी बस ऊंचाई पर चढ़ती जा रही थी वैसे वैसे ही वो नेचुरल वेजिटेशन और लैंडफॉर्म्स में चेंजेस देखकर वेरी सरप्राइज थी। The deep jungles of the foothill comprising sal and teak slowly disappear. और फुट हिल्स में स्थित साल और टीक्स के जो ट्रीज थे वो धीरे धीरे गायब होते जा रहे थे। She could see tall trees with with thin pointed leaves and cone shaped conifers on the mountain slopes. और उसकी जगह क्या है, वो लंबे लंबे ट्रीज देख पा रही थी जिनकी लीव्स क्या है, कोन शेप्ड की थी। She learnt that those were coniferous tree. उसने जाना कि ये कौन से ट्री थे, कोनिफेरियस में शंकुधारी वृक्ष थे। इनको कोनिफेरियस इसलिए कहा जाता है, इनकी लीव्स होती हैं जो कोन शेप की होती हैं। She noticed blooms of bright flowers on the tall tree. These were the rhododendron. उसने देखा कि जो लंबे लंबे ट्रीज थे उसके अंदर फ्लावर्स जो खिल रहे थे। From Manali as she was travelling up to Rohtang Pass, she was that the land was covered with short grass and snow in some places. और वो क्या है, मनाली से आगे रोहतांग रोहतांग दर्रे से गुजर रहे थे और उन्होंने देखा कि जो लैंड है वहाँ पर छोटी छोटी ग्रास ग्रो कर रही है और वो भी क्या है, स्नो से कवर्ड है। Let's do now can you tell why Salima was changed in the natural vegetation as the climbed higher and higher. What types of vegetation did see in the Himalaya, starting with the foothills and going to the higher altitude? क्या बच्चों आप बता सकते हैं कि चढ़ाई के साथ साथ सलीमा ने नेचुरल वेजिटेशन में क्या चेंजेस देखे? हिमालय में फुट फुट हिल्स से लेकर ऊंचाई तक सलीमा ने किस प्रकार की वेजिटेशन को देखा? From Salima's observation we summarize that there is a close relationship between height of the land and characters of vegetation. Salima के ऑब्जर्वेशन से हम अनुमान लगा सकते हैं कि लैंड की ऊंचाई एवं जो वेजिटेशन है उस उसमें जो करैक्टरिस्टिक्स होती हैं एक दूसरे से संबंधित होती हैं। With the change in height, the climate change and that, and that change natural vegetation, the growth of vegetation depend on, uh, temperature, temperature and moisture. क्या है, ऊंचाई में चेंज के साथ साथ क्लाइमेट में भी चेंजेस होते रहते हैं। इसके कारण जो नेचुरल वेजिटेशन है उसमें भी चेंजेस आते हैं और एक नेच-, एक वेजिटेशन को ग्रो करने के लिए टेम्परेचर और मॉइस्चर पर निर्भर रहना पड़ता है। It also depends on factors like slope and thickness of soil. तो क्या है, टेम्परेचर और मॉइस्चर के अलावा भी कुछ फैक्टर्स होते हैं, उसके ऊपर भी वेजिटेशन को ग्रो करने के लिए डिपेंड रहना पड़ता है। तो उसमें कौन से हैं, जो स्लोप है और थिकनेस ऑफ सॉइल है। The types and thickness of natural vegetation varies from place to place because of the variation in these factors. और इस टाइप, इस टाइप की जो थिकनेस होती है नेचुरल वेजिटेशन की वो वेरियस प्लेसेस में, अ, वेरियस वेरियस प्रकार की पाई जाती है, वो अलग-अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। Natural vegetation is generally classified into three broad categorize. वो नेचुरल वेजिटेशन को थ्री ब्रॉड कैटेगराइज में डिवाइड किया गया है। Forest which can which grow where temperature and rainfall are plentiful, plentiful means बहुत बड़ी मात्रा में, प्रचुर मात्रा में। To support a tree cover depending upon these factors dense, dense means घने, thick and open forest are grown. और जिन ट्रीज के लिए उपयुक्त टेम्परेचर होता है और हैवी रेनफॉल होती है उन क्षेत्रों में क्या है, ट्रीज ग्रो करते हैं। और ये क्या है, कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं और इन फैक्टर्स से यहाँ पर क्या है, घने और ओपन फॉरेस्ट ग्रो करते हैं। Grasslands which grow in the region of moderate rain, और जिन एरियाज में क्या है, मीडियम रेन होती है वहाँ पर ग्रासलैंड ग्रो करते हैं। Shrubs, thorny shrubs and scrubs grow in dry regions. जो थोर्नी श्रब्स हैं, जो कटीली झाड़ियाँ हैं और ये जो झाड़ियाँ हैं वो क्या है, ड्राई रीजन में ग्रो करती हैं। Salima was sharing her experience of Himalayas trips with her father. Her father visited various places in the world. Salima ने अपने एक्सपीरियंस को, हिमालय ट्रिप के एक्सपीरियंस को अपने फादर के साथ शेयर किया। उसके फादर ने भी क्या है, वर्ल्ड के वेरियस प्लेसेस पर विजिट किया हुआ था। He told Salima about the observation of the variety of vegetation in different parts of different continents. उसके फादर ने सलीमा को बताया कि जो हमारे डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट वेजिटेशन पाई जाती है। He mention about he Mentioned about coniferous forest in the sub polar regions. तो उन्होंने बताया कि जो कोनिफेरियस फॉरेस्ट हैं वो सब पोलर रीजन में पाए जाते हैं, थोर्नी बुशीज हैं वो डेजर्ट में पाई जाती हैं, थिक ट्रॉपिकल हार्डवुड फॉरेस्ट हैं वो ह्यूमिड रीजन में पाए जाते हैं। Salima realised the Himalaya Himalayas have almost all variety of vegetation which one can see while moving from the equator to polar region. तो सलीमा ने जाना कि जो हिमालयाज रीजन में क्या है, बहुत सी प्रकार की वेजिटेशन की वैरायटी पाई जाती है। जैसे जैसे क्या है वो इक्वेटर, इक्वेटर मीन्स भूमध्य रेखा से polar region, polar region means ध्रुवों की, ध्रुवों की ओर जाते हैं। तो the change in the type of natural vegetation occur mainly because of the change of climate conditions. और क्या है, नेचुरल वेजिटेशन में चेंजेज आने का मुख्य कारण क्या है, क्लाइमेट में चेंज होना। Let's us get to know the different types of natural vegetation of the world with their characteristics, features and wildlife inhabiting there. तो क्या है, वर्ल्ड के विभिन्न पार्ट्स में जो नेचुरल वेजिटेशन होती है उसके गुण और वहाँ पर निवास करने वाले जो वन्य जीव होते हैं उन वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं, उसके बारे में आओ जानकारी प्राप्त करते हैं। Forest, tropical evergreen forest, evergreen means सदा हरे भरे एक जैसे दिखने वाले trees. These forest are also called tropical rain forest. In in trees को ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। These thick forest occur in the regions near equator and close to the tropics. और ये क्या है, जो घने वन है वो क्या है, ट्रॉपिक, ट्रॉपिक रीजन्स और इक्वेटर के आसपास पाए जाते हैं। These regions are, these regions are hot and receive heavy rainfall throughout the year. In regions में क्या है, साल, साल भर हैवी रीजन्स होती है और ये हॉट होते हैं। As there is no particular dry season the trees do not shed their leaves all together. In areas में क्या है, कोई पर्टिकुलर ड्राई सीजन नहीं होता, इस कारण से जो ट्रीज होते हैं वो भी क्या एक पर्टिकुलर टाइम में अपनी लीव्स को नहीं गिराते। This is the reason they are called evergreen. और इस कारण से इनको एवरग्रीन कहा जाता है। The thick conifiers of the closely inside the forest even the day time. और क्या है, जो कोनिफाइज ट्रीज होते हैं उ-, उनकी पत्तियाँ क्या होती हैं, कोन की शेप की होती हैं और घनी होती हैं। इस कारण क्या है, दिन के समय में भी वहाँ पर पेनिट्रेट मीन्स जो सनलाइट है वो घुस नहीं पाती है।
Hardwood trees like rosewood, ebony, mahogany are common here. और यहाँ पाए जाने वाले जो हार्डवुड ट्रीज हैं उनमें कौन कौन से हैं? रोजवुड है, अबोनी है, महोगनी है। Anaco-, do you know anaconda on one of the world's largest snake is found the tropical rainforest. It can kill and eat a large animal such as a crocodile. Anaconda क्या है? वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्नेक है जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाया जाता है और ये क्या क्रोकोडाइल मीन्स मगरमच्छ जैसे बड़े जानवर को भी आसानी से मारकर खा सकता है। तो बच्चों यहाँ पर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट की पिक्चर दिखाई गई है। देखो ये कितने हरे भरे हैं और कितने, कितने डेंस, बहुत घने हैं, तो इस कारण से इनको एवरग्रीन फॉरेस्ट कहा जाता है। Tropical deciduous forest, deciduous forest means पर्णपाती वन, जो वन अपनी पत्तियां गिरा देते हैं उनको डेसिडियस फॉरेस्ट कहते हैं। Tropical deciduous forest are the monsoon forest found in the large part of India. जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट हैं उनको मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं और ये क्या है, इंडिया के एक बड़े पार्ट में पाए जाते हैं। इसके साथ साथ में ये northern Australia and Central America में भी पाए जाते हैं। These regions experience seasonal, seasonal changes. और इन, इन क्षेत्रों में क्या है, सीजनल चेंजेस होते रहते हैं। Trees shed their leaves in dry seasons to conserve water. और क्या है, वाटर को कंजर्व करने के लिए ड्राई सीजन में ये ट्रीज अपनी लीव्स को गिरा देते हैं। The hardwood trees found in these forest are sal, teak, neem and sheesham. और इन एरियाज में पाए जाने वाले हार्डवुड ट्रीज कौन से हैं? नीम है, शीशम है, साल है, टीक है। Hardwood hardwood trees are extremely useful for making furniture, transport and construction material. जो हार्डवुड ट्रीज हैं वो क्या बनाने के काम आते हैं? इनसे फर्नीचर बनाया जाता है, ट्रांसपोर्ट के सामान बनाए जाते हैं और जो हम भवन निर्माण में जो सामग्री यूज करते हैं वो भी हमें इन वनों से प्राप्त होती है। Tigers, lion, elephant, langurs and monkey are the common animals of these regions. तो इन, इन रीजन्स में पाए जाने वाले ये कॉमन एनिमल्स हैं। यहाँ पर बच्चों हमें क्या है, ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट की पिक्चर दिखाई गई है। I hope बच्चों आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। Let's do where in India do tropical evergreen and tropical deciduous forest occur? Name the state states. Which type of forest domi-, dominates most part of India?
इंडिया में क्या है जो टेम्परेट एवरग्रीन और ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, उन स्टेट्स का नाम लिखो। और इंडिया में क्या है मोस्टली किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो अभी हमने देखा इंडिया में मोस्टली कौन से वन पाए जाते हैं, मॉनसून फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ट्रॉपिकल टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, तो ट्रॉपिकल मीन्स क्या थे, उष्णकटिबंधीय स्थानों में पाए जाने वाले वन थे। और टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट मतलब शीतोष्ण, शीतोष्ण सदाबहार वन। तो टेम्परेट मीन्स जो ठंडे स्थानों में पाए जाने वाले फॉरेस्ट होते हैं उनको टेम्परेट कहते हैं। The temperate evergreen forest are locate in the mid latitudinal coastal regions. They are commonly found along the eastern margin of the continents. Example in Southeast USA, South China, in Southeast Brazil. They comprise both hard and softwood trees like oak, pine और यूकेलिप्टस एक्सेट्रा। जो टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं वो क्या है, कहाँ पर लोकेट है, मिड लैटिट्यूडनल कोस्टल रीजन में। और यहाँ पाए जाने वाले जो कॉमनली ट्रीज हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं, जो कोस्टल रीजन्स हैं उनमें, और उनके जो किनारे हैं कोस्टल रीजन्स के कॉन्टिनेंट के, वहाँ पर ये ट्रीज पाए जाते हैं। और ये साउथ ईस्ट यूएसए में, साउथ चाइना में, साउथ ईस्ट ब्राज़ील में और यहाँ पर पाए जाने वाले जो ट्रीज हैं होते हैं इनमें क्या हार्डवुड कठोर कठोर लकड़ियाँ भी पाई जाती हैं और सॉफ्ट सॉफ्ट ट्रीज भी पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पाए जाने वाले जो ट्रीज हैं ओक है, पाइन है और यूकेलिप्टस है। यहाँ पर पिक्चर दिखाई गई है बच्चों टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट की। Temperate deciduous forest. As we go towards higher latitude there are more temperate deciduous forest. जैसे जैसे क्या है हम हाई हायर लैटिट्यूड पर जाएंगे वैसे वैसे ही क्या है हमें टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट दिखाई देंगे। These are found in the ये northern eastern part of USA में पाए जाते हैं, चाइना में, न्यूजीलैंड में, चिले में, are also found in the coastal regions of western Europe में। They shed their leaves in the dry season. The common trees are, यहाँ पाए जाने वाले कॉमन ट्रीज है ओक है, एस है, बीच है एक्सेट्रा। और यहाँ पाए जाने वाले एनिमल्स हैं deer, fox, wolf are the animals commonly found. Birds like pheasant और मोनाल्स आर फाउंड here. तो यहाँ पाए जाने वाले जो बर्ड्स की पिक्चर भी दिखाई गई है, ये फीजेंट है, ये मोनाल।
यहाँ पर बच्चों हमें टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट की पिक्चर दिखाई गई है। अब देखेंगे हम मेडिटेरियन वेजिटेशन। मेडिटेरियन मीन्स भूमध्य सागरीय वेजिटेशन वनस्पति, जो क्या है मेडिटेरियन सी के आसपास में जो वेजिटेशन पाई जाती है उसको मेडिटेरियन वेजिटेशन कहते हैं। You have learnt that most of the east and north east margin of the continents are covered by temperate grass, evergreen and, and deciduous trees. तो आप जान चुके होंगे जो कॉन्टिनेंट्स हैं उनके ईस्ट नॉर्थ ईस्ट मार्जिन के अधिकांश भाग में क्या है, टेम्परेट एवरग्रीन और डेसिडियस ट्रीज पाए जाते हैं। The west and south west margin of continents are different. और क्या है वेस्ट और साउथ वेस्ट के जो किनारे होते हैं वहाँ पर भी क्या है डिफरेंट डिफरेंट वेजिटेशन पाई जाती है। They have Mediterranean vegetation. It is mostly found in the areas the Mediterranean Sea in Europe में, अफ्रीका में, एशिया में। हेंस द नाम hence the name. This kind of vegetation is also found outside the actual Mediterranean regions in California in USA, South West Africa, South Western South America और South West Australia. These regions are marked for hot dry summers and mild rainy winters. तो ये कौन से रीजन्स में पाए जाते हैं? ड्राई समर्स और मिल्ड रेनी जो विंटर्स है उनमें पाए जाते हैं। सिट्रस फ्रूट, सिट्रस मीन्स खट्टे फल। Citrus fruit such as orange, figs, olives, olives means जैतून, and grapes are commonly cultivated here because people have removed a natural vegetation in order to cultivate what they want to. There isn't much wildlife here. तो यहाँ है लोग हैं क्या है ज़्यादातर जो सिट्रस फल होते हैं, फॉर एग्जांपल ऑरेंज है, अंजीर है, जैतून है, अंगूर जैसे फल पैदा करते हैं। ये लोग क्या है जो नेचुरल वेजिटेशन है उसको हटाकर कल्टीवेशन कर रहे हैं और यहाँ पर क्या है ज़्यादा वाइल्ड लाइफ नहीं पाई जाती। और अब हम देखते हैं ऊपर हमें क्या है डू यू नो, इसमें फैक्ट दिया गया है। Mediterranean trees adapt themselves to dry summers with the help of their thick barks and wax coated leaves which help them reduce trans transpiration. जो भूमध्य सागरीय वृक्ष हैं वो क्या है शुष्क ग्रीष्म ऋतु में स्वयं को अप, उनके अनुकूल ढाल लेते हैं और जो इनकी मोटी छाल होती है और पत्तियों से क्या है वास जो वासो वाष्पो उत्सर्जन को रोकती हैं।
Mediterranean regions are known and orchards. Orchards means फलों उद्यान, फलों का बगीचा, of the world for their fruit cultivation. और जो मेडिटेरियन रीजन्स में जो फलों की कृषि की जाती है, इस कारण से इसे क्या है, विश्व का फलों उद्यान भी कहा जाता है। ये देखो यहाँ पर मेडिटेरियन रीजन्स में जो अंगूर की खेती की गई है वो यहाँ पर दिखाई गई है। कोनिफेरियस फॉरेस्ट, शंकुधारी one. In the higher latitude fifty, fifty degree to seventy degree of northern hemisphere the spectacular coniferous forest are found. क्या है, जैसे जैसे हम हायर लेटीट्यूड पे जाते हैं वैसे वैसे ही नॉर्थन हेमिस्फेयर में हमें कोनिफोरियस ट्रीज पाए जाते हैं। These are also called as taiga. In trees को, इन ट्रीज को क्या है, टैगा ट्रीज के नाम से जाना जाता है। These forest are also seen in the higher altitude. These are the trees which Salima found in the Himalayas in abundance. Abundance means बहुत बड़ी मात्रा में या प्रचुर मात्रा में। तो क्या है, ये वही ट्रीज हैं जिनको हिमालयाज में जो सलीमा ने बहुत बड़ी मात्रा में देखा था। They are tall soft evergreen trees. The woods of these trees are very useful for making pulp means लुगदी, which is used for manufacturing paper and news prints. तो क्या है, यहाँ पर सॉफ्ट वुड पाई जाती है इन फॉरेस्ट में, उसका यूज किस काम में लिया जाता है, पेपर, पेपर के लिए जो लुगदी है उसको बनाने में और न्यूज़पेपर को प्रिंट किया जाता है उसका कागज़ तैयार करने के लिए। Match box and packing box are also made from softwood. तो मैच बॉक्स और पैकिंग बॉक्स भी क्या है, सॉफ्टवुड से बनाए जाते हैं। Chir, pine, cedar, cedar means deodar, are the important variety of trees in these forest. तो इन फॉरेस्ट में पाए जाने वाले ट्रीज हैं और यहाँ पर पाए जाने वाले एनिमल्स हैं। Silver fox, mink, polar bear are the common animals found here. अभी लेट्स डू देखेंगे। Look around in your surrounding and find out the articles made of hardwood and softwood. तो बच्चों क्या है, आप अपने आसपास क्या है, हार्डवुड, हार्डवुड मीन्स दृढ़ काष्ठ और सॉफ्टवुड मीन्स नरम काष्ठ से बनी वस्तुओं पर ध्यान दें। Find out and learn the names of few trees in your locality. और अपने बड़ों से या अपने आसपास के एरिए में देखकर इन ट्रीज के बारे में आप पता लगाओ। Taiga means pure and untouched in the Russian language. तो टैगा जो वर्ड है वो रशियन लैंग्वेज का है, उसका मीनिंग होता है प्योर एंड अनटच्ड।
यहाँ पे देखो कोनिफोरियस ट्रीज बताए गए, फॉरेस्ट दिखाए गए हैं। और ये ट्रीज हैं, ये किससे कवर्ड है? स्नो से कवर्ड है कोनिफोरियस ट्रीज। तो आप देख सकते हो कि इन इन ट्रीज की जो लीव्स हैं वो कौन की शेप की हैं। यहाँ पर जो बर्फ़ गिर रही है तो क्या है, कौन शेप में होने के कारण इन लीव्स में ये अपनी पत, ये पत्तियाँ क्या है, अपनी स्नो को नीचे गिरा देती हैं। अब हम ग्रासलैंड्स के बारे में जानेंगे। तो क्या है, दो पर टू प्रकार के ग्रासलैंड होते हैं, एक ट्रॉपिकल ग्रासलैंड और टेम्परेट ग्रासलैंड। जिस प्रकार से हमने फॉरेस्ट भी टू टाइप के देखे थे, टेम्परेट फॉरेस्ट और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट। तो tropical grassland these occur on other sides of the equator and extend till the tropics. This vegetation grow in the area of moderate to low amount of rainfall. और क्या है कि ये जो ग्रासलैंड है वो क्या है, इक्वेटर से किसी भी तरफ में उग जाते हैं। इक्वेटर के दोनों ओर जो ट्रॉपिकल रीजन्स होते हैं वहाँ भी ये ये ग्रासलैंड फैली हुई होती है। और ये ग्रासलैंड किस एरियाज में ग्रो करती है, जहाँ पर मॉडरेट या मीडियम रेनफॉल होती है। The grass can grow very tall. जो ग्रास यहाँ पर ग्रो करती है वो बहुत ही टॉल होती है, अबाउट थ्री फोर मीटर इसकी हाइट होती है। Savanna grassland of Africa are this type. Savanna के जो घास स्थल पाए जाते हैं अफ्रीका में वो क्या है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में काउंट होते हैं। Elephants, zebra, giraffe, deer, leopards are common in tropical grassland. तो इस ग्रासलैंड में पाए जाने वाले कॉमन एनिमल्स हैं, एलिफेंट है, जिराफ है, डियर है, लेपर्ड है। फिर है टेम्परेट ग्रासलैंड। टेम्परेट ग्रासलैंड में शीतोष्ण घास स्थल। टेम्परेट मीन्स जो ठंडे एरियाज होते हैं जहाँ पर जो ग्रासलैंड ग्रो करते हैं। These are found in the mid latitudinal zones and in the interior part of the continent. तो ये क्या है, जो ये ग्रासलैंड है वो क्या है, मिड लैटिट्यूड रीजन्स हैं, कॉन्टिनेंट के जो इंटीरियर पार्ट्स हैं उनके अंदर ग्रो करते हैं। Usually grass here is short and nutritious. क्या है, यहाँ पर जो ग्रास होती है वो शॉर्ट तो होती है बट वो बहुत ही पौष्टिक होती है। Wild buffaloes, bisons, antelopes are common in the temperate region. Temperate regions में पाए जाने वाले ये कॉमनली एनिमल्स हैं। Thorny bushes, these are found in the dry deserts like regions. Thorny bushes कहाँ पर पाई जाती हैं, जहाँ पर ड्राई डेजर्ट्स होते हैं इस रीजन में। Tropical deserts are locate on the western margins of of the continents. और इस प्रकार के जो जो क्या है रीजन्स हैं वो वेस्टर्न मार्जिन्स और कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं। The vegetation cover is scarce here here because of scanty rain and scorching heat. Identify the desert regions in the world map. Can you name great deserts of India? Name some of common animals of the desert which you have learnt earlier. क्या है यहाँ पर जो बहुत ही तेज़ गर्मी पड़ती है, इस कारण से यहाँ रेन कम होती है और यहाँ पर वेजिटेशन की भी कमी होती है। और वर्ल्ड मैप के ऊपर देखकर ड्राई रीजन्स का पता लगाओ। क्या आप बच्चों बता सकते हो इंडिया का जो ग्रेट डेजर्ट्स कौन सा है? तो थार मरुस्थल क्या होता है, इंडिया का ग्रेट डेजर्ट्स है। और जो यहाँ पाए जाने वाले जो कॉमन एनिमल्स हैं इस डेजर्ट में, उनका पता लगाओ। In you re in you reach the polar regions you will find the place extremely cold. यदि आप क्या है पोलर रीजन्स पर जाएंगे तो वो क्या है बहुत ज़्यादा कोल्ड है। The growth of natural vegetation is very limited here. और यहाँ पर क्या है नेचुरल वेजिटेशन बहुत ही लिमिट में पैदा होती है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरती है। ओनली मोसेज और lichens are very small shrubs are found here. तो यहाँ पर क्या है जो काई और लाइकेन जैसी स्मॉल श्रब्स ग्रो कर पाते हैं। It grow during the short summer. और यहाँ पर क्या होती है जो समर होती है बहुत ही शॉर्ट होती है, कुछ टाइम पीरियड के लिए होती है। This is called tundra type of vegetation. तो इस वेजिटेशन को टुंड्रा कहते हैं। This vegetation is found in polar areas of Europe. तो इस प्रकार के जो वेजिटेशन होते हैं उनके पोलर एरियाज कहाँ पर पाए जाते हैं? यूरोप में, एशिया में और नॉर्थ अमेरिका में। The animals have thick fur and thick skin to protect themselves from the cold climate conditions. और यहाँ के जो एनिमल्स होते हैं उनकी क्या है थिक फर होती है और थिक स्किन भी होती है, जो क्या है उनको जो कोल्ड क्लाइमेट होता है उससे प्रोटेक्ट करती है। तो आप देख सकते हो पिक्चर में पोलर बियर दिखा रखा है, ये बिल्कुल स्नो से मिलता जुलता है। और इनकी जो मोटी खाल होने के कारण, घने फर होने के कारण ये क्या है इनको जो यहाँ पर ठंड पड़ती है उससे प्रोटेक्ट करते हैं। The animals have thick fur and thick skin to protect themselves from the cold climate condition. Seal, walrus, musk oxen, Arctic owl, polar bear And snow foxes are some of animals found here. तो यहाँ पाए जाने वाले एनिमल्स बताए गए हैं। Salima's father showed her photographs of thick forest. In some of photographs Salima observed that people were cutting trees and clearing the forest. तो सलीमा के फादर ने क्या है, सलीमा को कुछ फोटोग्राफ्स दिखाए जो थिक फॉरेस्ट के थे। उनमें क्या सलीमा ने देखा कि कुछ लोग हैं क्या है, ट्रीज को कट कर रहे हैं और वो लोकल पीपल हैं, वो क्या है, एग्रीकल्चर को ग्रो करने के लिए अपने सेटलमेंट्स के लिए इन फॉरेस्ट को साफ कर रहे हैं। और father explained that the local people wanted their kind agriculture and settlements, so they cleared up the forest. Salima started wondering if all forests are cleared, then where will the wildlife go? तो सलीमा अपने फादर से क्वेश्चन करती है कि ये लोग क्या फॉरेस्ट को क्लियर कर देंगे तो जो वन्य जीव हैं वो कहाँ पर जाएंगे। Will the forest take it original shape again? और वो पूछती है कि जो ये फॉरेस्ट है फिर दोबारा अपनी शेप में आ पाएंगे क्या? People go on cutting the trees like this, will there be enough oxygen, water vapour, timber, fruits, nuts available in future? जो वन है क्या है, हमें टिम्बर्स लकड़ियाँ देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, फ्रूट्स देते हैं और उनके कारण वाटर वेपर होता है। ये सब क्या हमें फ्यूचर में मिल पाएंगे क्या? Do you agree with Salima? क्या आप सलीमा के साथ एग्री हो? I am agree with Salima. Hold a discussion with your friends about the depletions of our diversified flora and fauna. तो फ्लोरा क्या होता है? Flora means flo flowers and plants, flora means वनस्पति और फोना मीन्स प्राणी जगत जिसमें वाइल्ड लाइफ होती होती है। Suggest some measures to conserve them. और क्या है, इस इनको कंजर्व करने के लिए हमें कुछ सुझाव दें। तो आप बच्चों क्या आप बता सकते हैं, आप भी सलीमा के साथ जाना चाहेंगे? क्योंकि मैं तो सलीमा से की बातों से बहुत ही ज़्यादा एग्री हूँ, मैं उसके साथ जाना चाहूँगी। अब हमारे यहाँ पर क्या है, डू you know एक फैक्ट दिया है, grasslands are known by different name in different regions. तो ग्रासलैंड्स को डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में डिफरेंट नेम से जाना जाता है। सबसे पहले हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स देखेंगे। ईस्ट अफ्रीका में सवाना कहा जाता है और ब्राज़ील में कंपोस, वेनेजुएला में लानोस और टेम्परेट ग्रासलैंड्स अर्जेंटीना में pampas, North America prairies, South Africa veld और Central Asia steppe, Australia downs. तो I hope बच्चों आपको ये चैप्टर समझ में आया है।
आया होगा। तो आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने friends को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लाभ पहुंच सके। और मेरी अदर वीडियोज़ को भी आप देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। और thanks for watching my video.